अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, Parveen's Pakwan को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट करना ना भूलिए, जिससे कि मेरे आने वाले रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ Gobhi Matar ki Sabji. Gobhi Matar ki Sabji तो बहुत अलग अलग तरीक़ों से बनाई जाती है, लेकिन आज जो हम तरीका यूज़ करने वाले हैं ये बहुत ही सिंपल है, लेकिन इससे बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होती है ये सब्ज़ी। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने 250 ग्राम गोभी के फ्लोरेट्स लिए हैं, 100 ग्राम यहाँ पर ताज़े हरे मटर ले लेंगे। सबसे पहले एक कढ़ाई में हम 2 बड़े चम्मच तेल ले लेंगे। तेल हमारा गर्म होने के बाद इसमें हम 1 चम्मच ज़ीरा डाल देंगे। ज़ीरा हमारा जैसे ही तड़कने लगता है इसमें हम एक बारीक कटी हुई प्याज मिला देंगे। प्याज को हमें यहाँ पर गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। जैसे ही हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाती है इसमें हम मिलाएंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर। यहाँ पर आप टोमेटो पेस्ट या टोमेटो प्यूरी भी यूज़ कर सकते हैं। टमाटर हमारे जल्दी से सॉफ्ट हो जाए इसके लिए हम ऊपर से आधा चम्मच नमक डाल देते हैं। इससे हमारे टमाटर हैं जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे। यहाँ पर हमारे टमाटर और प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। इसमें हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर मिला देते हैं, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर मिलाएंगे, 1 चम्मच धनिया पाउडर मिलाएंगे और 1 चम्मच हम यहाँ पर अदरक लहसुन की पेस्ट मिला देते हैं। इन सारी चीज़ों को मिलाकर हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। अब सारे मसाले अच्छे से फ्राई करने के बाद हम इसमें 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्चों को स्लिट करके इसमें मिला देंगे। हरी मिर्चों को मिक्स करने के बाद अब हम इसमें गोभी मिला देते हैं। गोभी को साफ़ करने के लिए मैंने इसे नमक के पानी में 5 मिनट के लिए रख दिया था। इससे हमारी गोभी है एकदम साफ़ हो जाती है। गोभी को हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें मटर भी मिला देंगे। मटर को मिलाने के बाद में हमें इसे एक 5 मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेना है सारे मसालों में।
अगर आपकी गोभी साफ़ नहीं आती है, कभी कभी पीली होती है, उसमें कीड़ा होता है, तो ऐसी हालत में आप गोभी को पानी में नमक डालकर उबाल लीजिए 5 मिनट के लिए। इससे जो गोभी है एकदम साफ़ हो जाएगी। यहाँ पर मैंने आधा चम्मच Garam Masala powder मिला दिया है, आधा चम्मच और हम यहाँ पर नमक मिलाएंगे। ऑलरेडी हमने आधा चम्मच मिलाया था टमाटरों को सॉफ्ट करने के लिए। आप अपने टेस्ट के हिसाब से यहाँ पर नमक मिला सकते हैं। अब इसे हम ढक करके एक 5 मिनट और फ्राई कर लेते हैं, ताकि जो हमारे मसालों का जो फ्लेवर है गोभी और मटर में अच्छे से जज्ब हो जाए। अब ऊपर से हम 1 चम्मच कसूरी मेथी मिलाएंगे। इसे हमें क्रश करके मिलाना है, इससे हमारी सब्ज़ी में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। अब इसे मिलाने के बाद में हम इसमें पानी मिलाएंगे। तो यहाँ पर मैं 3/4 कप पानी इसमें मिला रही हूँ। अब हम इसे ढक करके 10 से 15 मिनट पकने के लिए रख देंगे। 15 मिनट हमारे हो गए हैं। हमारी Gobhi Matar ki Sabji बनकर रेडी है। ऊपर से हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया मिलाकर इसे गार्निश कर लेते हैं। चलिए अब मैं इसे एक डिश में निकाल देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी Gobhi Matar ki Sabji बनकर रेडी है। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी? अगर पसंद आई है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.